कि दोस्तों आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि सर्दियों में होने वाली फिशर से कैसे अप अपनी सावधानी रख सकते हैं फिशर यानि के गुदा मार्ग में कट जाना चिर जाना फट जाना ऐसा लगता है कि दोस्तों मैं डॉक्टर नुच्टियागी गुदा रोग विश्य सके चार्ज दोस्तों आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि सर्दियों में होने वाली फिशर से कैसे अपनी सावधानी रख सकते हैं फिशर यानि के गुदा मार्ग में कट जाना चिर जाना फट जाना ऐसा लगता है कि डाक्स अब गुदा मार के अंदर ऐसा लगता है जैसे कुछ कट रहा है कोई चीज काट रही है तो ऐसे में अगर कोई भी जैसे आपके होट फटते हैं सरदियों के अंदर में यानिकिक खुश्की बढ़ती है तो शरीर के हिस्स्ते का जब आपका देखते हो कि कि आपका चैरेपे एक होट फटते हैं ऐसी स्तेथि में आपको दिक्कत आती ही आती है तो आप क्या करते हो कोई भी की यूज करते हो कोई भी बाम टाइप का यानिके कोई बैसी चीज जो आपके होटों को मुलायम रखे तो दोस्तों फिशर में भी अक्सर ऐसा ही होता है कि एक तो हमारा गरिस्ट खाना हो जाता है हम लोग तो थोड़ा गरम खाना शुरू कर देते हैं लगने हो चाहे वह सोटके लड़ू हो चाहे कि अलावा तिलके लड़ू हो चाहे वह आपके आपके ज्यादा मूवफली बादाम और इस तरह की चीज़े आइटम हो जो आप हैवी मेल लेना शुरू कर देते हो दोस्तों ऐसे-इसे से आपकी बोड़ी में अगर ट्रायनेस ब पहुचा देगा और कहीं पर भी कोई भी कट लग जाएगा जखाम बन जाएगा हो सकता है बूंद करके खून भी आ जाए या फिर रोज जलन रहनी शुरू हो जाए या फिर खुजली के साथ में और दूसरी परिशानिया शुरू हो जाए दोस्तों तो आप इन सब परिशान उसकता है या कोई भी साधारन टेल लो सकते हैं गुदा मार्ण में नहाने के बाद में कुछ भी आप उसे गुदा मार्ण के अपनी इस तरह से लेआ और अंदर में आखून साफ जाएं में करने खूदon कर दें अब कि गुदा मार्ग में खुश्की नहीं बनेगी और एनिहाव अगर कोई दिक्कत बन भी जाती है थोड़ा बहुत कहीं पर स्क्रेच लग भी जाता है तो वह उसको एप उसको जो है जिन लोगों को होता है बस उनी को पता होता है और जिन लोगों को छोटी मोटी खुजली खारिश होती है वो भी इसको आराम से कर सकते हैं दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जरूर शेयर कीजिएगा दूसरे लोग के साथ में भी छोटी सी जानकारी ह लेकिन आपके काफी काम आएगी